ओम सिरी गनेशा नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हर दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 मई मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ मैं नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने वीडियो पहुँश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथुन राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजटिव रहने वाला है दोस्तो परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है घरिल उच्छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके दुआरा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तथा परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सैयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साति सात आज आप बहार की गति विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबद तरीके से अपने कारों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्थ होगी तथा आए के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रख रखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्टन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा परसनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्ष करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अत्यावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्षा अपने व्यक्तिगत कारों पर अधिक ध्यान केंदरित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी विसेश रूची रहेगी इसकी वज़े से आप सम्मानित भी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रखें उनका आशिरवाद वे शयोग आपके लिए भग्य उदे का निर्मान करेगा घर में कोई धर्मिक कार रहे आज संपन हो सकता है जिससे घर में शकारतमक उर्जा का वास होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज जादा से जादा विवादों से दूर रहने का आप प्रयात्न करें सावधानी रखते हुए किसी भी कार को करें अपने आप पर भरोसा करते हुए आर्थिक लेंदेन में सावधा नी रखें कभी कभी आपकी लापरभाई की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से सुभाब में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है अपना आत्म विश्वास उर्जा बनाकर रखना जरूरी है साते साथ विध्यार्तियों का विध्यान अपनी पढ़ाई पर केंदरित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती है कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका भी आज लग रही है दोस्तो अपने सम्मान की देखवाल आप श्वैम करें चोरी होने अत्वा खोने की संभावना आज लग रही है प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिस्तिदार अत्वा भाई के साथ कोई कहा सुनी होनी की भी आज आसंका है थोड़ा साथान रहें साथी साथ कोई भी उपलब्दी आज मिलने पर तुरंती ही उस कार्रे को करें जदा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल सकता है साथी किसी अंजान व्यक्ति की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं थोड़ा साथ्यान रहें दोस्तो ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिक्ता रहेगी साथ साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है करूद की अपेक्छा सांती पूर्ण तरीके से मामला सुल जाएं दोस्तो स्वयभाब में धहरे वे नर्मी बनाकर आप रखें जल्दबाजी आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक साबित हो सकती है जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता है थोड़ा साथान रहे दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली है दोस्तो आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया माहूल आपको देखने को मिल सकता है दोस्तो साथी साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरण संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वैवार में संतुलन बनाकर रखना अतियावशक है दोस्तों वहवायत जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों को मर्यादित बना कर रखना अतियावशक है दोस्तों साथि साथ विस्तता के बापजूद कुछ समय परिवार वालों के साथ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में व्यतित करें इस से सभी को प्रसंद ता मिलेगी दोस्तों बात कर लेते हैं अज़ आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाएं बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं जो भविस्य के लिए आपके लिए काफी लाबदायक रहेगा दोस्तो साति सात कारे छित्र में सहयोगियों और कर्मचारियों पर अधिक विश्वास ना करके सभी निर्णे आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है विश्यक छित्र में सभी काम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साति सात नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बौस या उच अधिकारी आपके लिए कुछ उपलब्दियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विध्यार्तियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज स्वास्थ को लेकर आपके लिए इस्तितियां काफी सामाने रहने वाली है आज किसी तरह की कोई स्वास्थ सम्मंदित समस्या उत्पन होनी की कोई संभावना नहीं है आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उर्जावान महसूस करेंगे दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशिनान आदी से निर्वत्र होने के बाद कुछ मीठी पूडियां बनाएं इसके बाद आप इन मीठी पूडियों को भगवान बजरंग बली का इसमरन करते हुए बंदरों को खिलाए और साथ साथ अपनी मनों काम नए मांगे या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही स करना ना भूले धन्यवाद